एक अच्छी सुबह और एक खुशाल परिवार पत्नी किचन में व्यस्त है बच्चे स्कूल जाने की तैयारी कर रहे हैं और मैं काम पर जाने के लिए तैयार हूँ तभी बच्चे की आवाज आई और मैं खुशी खुशी घर से निकल पड़ा कुछी देर मैं अपने कारक्षेत्र पहुँच गया सुरक्षाधिकारी ने सभी कर्मियों को सेफटी टॉक दिया और फिर मैंने बड़े ही उत्साह से कार्यारंब कर दिया वैसे मेरे लिए ये कोई नया कार्य नहीं था इस तरह के कार्य मैं पहले भी कई बार कर चुका था इसलिए मैं जल्दी से जल्दी कार्य समबन करके वापस अपने घर पहुँच ना चाहता था पर मैं नहीं पहुँच पाया नहीं दुरगट नक रिस्त हो गया जब होश आया तो मैंने अपने आपको अस्पताल में पाया मैं अपने बच्चों और परिवार से घिरा हुआ था बच्चे गमगीन थे पत्नी की अश्रुधारा लगातार बैरे थी मैं तो हेल भी नहीं पा रहा था मुझे बताया गया कि अब वेल चेर ही मेरा साहरा है मुझ पर तुझे से दुखों का पहाड़ ही टूट बढ़ाता आमदनी का एक मात्र जरिया समाप्थ हो गया एक गलती की इतनी बड़ी सजा मन में रहरे कर बस यही सवाल उठ रहा था कि आखिर इन छोटे-छोटे बच्चों की क्या गलती थी इनकी परवरिश अब कौन करेगा परिवार की जरुरतें कौन पूरी करेगा मेरी एक छोटी सिला परवाई से मेरा पूरा परिवार आज संकट में आ गया मैं ही इन सब का दोशी हूँ हाँ, सिर्फ मैं ही इसका दोशी हूँ मन में ये भी सवाल उठने लगे कि आखिर क्यों मैंने कभी सुरक्षा प्रशिक्षन पर ध्यार नहीं दिया क्यों सुरक्षा उंकरण पहनने में हमेशा लापरवाही बरती क्यों कार्यस्थल में मौजूद खतरों को नजर अंदास किया और क्यों मैंने खतरों से निपटने के लिए साथियों और अधिकारियों की सहायता नहीं ली तो क्या आप भी मेरी तरह लापरवाह और अधियात्म विश्वास से ग्रसित हैं? क्या आप भी मेरी तरह मुर्खता पूर्वक सुरक्षा निहमों को तोड़ते हैं? तो फिर क्या आप भी किसी बड़ी दुरगटना के इंतजार में हैं? दोस्तों, दुर्गटना के मूलतह दो कारण होते हैं असुरक्षित कार्य और असुरक्षित परिस्थित्या असुरक्षित कार्य स्वयों व्यक्ति के द्वारा किये जाते हैं जैसे व्यक्तिगत सुरक्षाओं करनों, हेलमेट, जूता, फुल बॉडी हारनेस, लाइफ लाइफ लाइन, फाल अरिश्टर आदि का उप्योग न करना, शॉर्ट कट अपनाना, जल्दवाजी में कारी करना और लापर वाही पूर्वा कारी करना आदि एक विशलेशन के अनुसार असुरक्षित कारी दुर्खटनाओं के लिए 96 प्रतिशत तक जिम्मेदार पाए गए हैं, असुरक्षित कारी की आदत दुर्खटना की ओर पहला कदम होता है, सदय अध्यान रखें, सबसे अच्छा सुरक्षा उपकरण है आपका अपना उसका उप्योग के जिए, दुर्खटना का दूसरा कारण है असुरक्षित परिस्थित्यां, जो की बाहे कारणों से निर्मित होती हैं, जैसे उचाई के कारें, बिजली, क्रेन, गैस, चलती हुई मशीने, कन्वेयर बेल्ट, तप्त धातु, एवं रसायन आधी के कारें, प्रत्येक दिन कार्यारंब करने से पहले कारक्षेत्र में मवजूद खतरों की पहचान करनी चाहिए, और उसी के अनुसार समचित सुरक्षा के उपाय करने चाहिए, सदैव सतर्क रहें, सदैव सुरक्षित रहें, अवशकता इस बात की भी है, कि हम नेर्मिस प्रकरणों और पूरु में घटित दुरगटनाओं से कुछ सीखें, और अपने कारे वेवहार में आवश्यक परिवर्दन इवं नेंतरन करें, ताकि भविश्य में होने वाली दुरगटनाओं की आशंका को भी रोका जा सकें, दोस्तों, मेरी सुरक्षा मेरी स्वयम की जिम्मेदारी सुख में जीवन का निर्माण सुरक्षा प्रथम की बुनियाद से ही शुरू होता है, अतर सुरक्षा को आत्मसाथ करें, और उसे अपने आचरण में लाए, हर रोज सुरक्षा की प्रतिग्यले, घर, सड़क और कारिक्षेत्र के हर कारेकलाब में सुरक्षा को शामिल करे सुरक्षा की चर्चा करें इस तरफ दीरे धीरे सुरक्षा आपकी आदत बन जाएगी सदेव याद रखें आपका जीवन आपके परिवार के लिए अनमोल है आप सुरक्षित यानि आपका परिवार भी सुरक्षित सुरक्षा अपनाईए और अपने कल को बचाईए तो क्या आप तैयार हैं अपने जीवन को दुरगटना मुक्त बनाने के लिए? येस! तो आईए मिलकर प्रण लेते हैं कि हम स्वयम अपनी अपने साथियों की एवं कारिक्षेत्र की संपत्ति की सुरक्षा करेंगे फारवर्ड करें लोगों में फैलाएं और उन्हें जागरूग बनाएं धन्यवाद